Good morning everyone. I hope you all are doing fine. आज इस चैप्टर का होपफुली लास्ट डे होगा, तो आज इस चैप्टर को हम कम्प्लीटली ख़त्म कर देंगे। इसका मतलब ये हुआ कि इसके बाद आपको इस पे बेस्ड जो एक्सरसाइज दिया हुआ है वो भी कंप्लीट करना है, और उसके साथ में जो नोट्स बनाने थे जो मैंने आपको हिंदी में लिखने के लिए बोला था वो भी कंप्लीट करना है। ठीक है, तो I hope जब जिस समय आप ये वीडियो देख रहे होगे अपने साथ में बुक ज़रूर रखा हुआ होगा। आपने बुक अपने पास में रखना होता है, पेंसिल रखना होता है और नोटबुक रखना होता है। ये तीन चीज़ें रखनी अपने साथ में ज़रूरी होती हैं जब भी हम वीडियो देख रहे होते हैं। ठीक है, तो लास्ट लेक्चर की अगर हम बात करें तो लास्ट लेक्चर में हमने सीजन्स के बारे में पढ़ना चालू किया था। सीजन्स में हमने देखा था सबसे पहले समर सीज़न के बारे में पढ़ा हुआ था। समर सीज़न के बारे में बहुत चीज़ें समझ में आई थी कि उस टाइम पे weather वगैरह बहुत ज़्यादा हॉट होता है और ऐसे मौसम में हम जो है ठंडे एरिया में जाना पसंद करते हैं, या जहाँ कहीं पे भी ठंडी ठंडी हवाएँ आ रही हों जिस भी सोर्स से, उस सोर्स के पास में रहना पसंद करते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल फ़ैन हो गया, कूलर हो गया, बहुत लोग एसी के सामने रहते हैं, बहुत लोग हिल स्टेशन पे जाते हैं। फिर उसके बाद समर के बाद में फिर रेनी सीज़न आता है। रेनी सीज़न में क्या होता है कि जो समर की वजह से जो गर्मी हो रही थी, वो जो परेशान किया हुआ था इंसानों को, बहुत ज़्यादा तप रहा था ज़मीन, या ऐसा सिचुएशन जब हुआ था, तो जब बारिश आती है तो वो थोड़ा सा रिलीफ देता है। लेकिन बारिश के साथ में एक और चीज़ आती है, वो है मॉइस्चर। ठीक है, मॉइस्चर बहुत ज़्यादा हमारे एटमॉस्फेयर में रहता है। ऐसे मौसम में पसीना बहुत ज़्यादा होता है। ठीक है, ह्यूमिडिटी बहुत ज़्यादा होती है, हमेशा चिपचिपाहट हमारे बॉडी पे बनी रहती है। उसके बाद हमने रेनी सीज़न के बाद में हमने विंटर सीज़न के बारे में बात किया था। विंटर सीज़न के बारे में हमने समझ हमें यही समझ में आया था कि बारिश के बाद में विंटर आता है और बहुत ज़्यादा ठंड लेके आता है। ऐसे मौसम में हम बिल्कुल गर्म कपड़ा पहनना पसंद करते हैं। ठीक है, और जो भी गर्म खाने के आइटम्स होते हैं वो इस समय ज़्यादा खाना प्रेफर करते हैं। ठीक है, आज Fourth टाइप का सीज़न है। हमने ये भी डिस्कस किया था टोटल चार टाइप के सीजन्स मेनली हम पढ़ेंगे, और उसमें आखिरी टाइप ऑफ जो सीज़न है वो है स्प्रिंग सीज़न। ये मैक्सिमम लोगों के लिए फेवरेट सीज़न होगा। देखते हैं क्यों आखिर ऐसा मैं बोल रहा हूँ, ऐसा क्या है स्प्रिंग सीज़न में जो मैक्सिमम लोगों को पसंद आएगा। देखते हैं क्या कह रहा है। The spring season comes after the winter season. Obvious सी बात है, विंटर और गर्मी के बीच का एक मौसम होता है जिस समय ना बहुत ज़्यादा गर्मी होती है ना ही बहुत ज़्यादा ठंड होती है, मॉडरेट टेम्परेचर होता है।
Spring season is pleasant. क्यों? क्योंकि इस समय ना ही बहुत ज़्यादा ठंड पड़ रही है, ना ही बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ रही है। We like to play games, have long walks और go out for a picnic. ऐसे मौसम में हम गेम्स बाहर ग्राउंड में खेलना पसंद करते हैं क्योंकि इस समय ना ही बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही है और ना ही इतना ज़्यादा ठंड पड़ रहा है कि बाहर जाने में हालत ख़राब हो रही हो। तो बिल्कुल मॉडरेट टेम्परेचर होता है, तो बाहर हम आउटडोर गेम्स वगैरह खेलना ऐसे मौसम में ज़्यादा प्रेफर करते हैं। We like to have long walks और we can go out for a picnic. ठीक है। New plants and flowers are seen in plenty. इस मौसम में नए फ्लावर्स आते हैं प्लांट्स के ऊपर बहुत ज़्यादा, ठीक है, और बहुत सारे नए नए प्लांट्स उग भी रहे होते हैं, है ना। We wear cotton clothes. ऐसे मौसम में हम कॉटन क्लोथ्स पहनना स्टार्ट करते हैं। वैसे ज़रूरी नहीं कि कॉटन क्लोथ्स ही पहनो, ऐसे मौसम में थोड़ा सा हल्के वाले जो आपके गर्म कपड़े होते हैं वो पहन लो चलेगा, लेकिन ठंड के मौसम में एकदम मोटे मोटे वाले गर्म कपड़े पहनने होते हैं, तो ऐसे मौसम में हल्के फुल्के वाले गर्म कपड़े चल जाते हैं, ठीक है। बर्ड्स स्टार्ट मेकिंग नेस्ट्स। ऐसे मौसम में बर्ड्स नेस्ट बनाना चालू कर देते हैं क्योंकि कुछ दिनों में वो अंडे देने वाली होंगी, ठीक है। और इसके पहले क्यों नहीं एग्स, एग, इसके पहले वो नेस्ट क्यों नहीं बना रही थी? क्योंकि उसके पहले नेस्ट बनाना मुश्किल था। ऐसे मौसम में लोग दबक के रह, रहना पसंद करते हैं। ऐसे मौसम में एग्स वगैरह ये ले नहीं करती हैं, ठीक है। The trees have new leaves. ऐसे मौसम में इसका मतलब ये हुआ कि ये वाला जो सबसे प्लेजेंट सा मौसम है इसमें नए पौधे उग रहे हैं, उसके बाद नए फूल आ रहे हैं, उसके बाद जो पेड़ पहले से हैं उन पे नए नए लीव्स आ रहे हैं, ठीक है। ऐसे मौसम में बर्ड्स अपना नेस्ट तैयार कर रहे हैं और हम जो है बाहर निकल के घूमना पसंद कर रहे हैं। तो इतना सारा कुछ है। इसके बाद स्टॉर्मी एंड फॉगी weather, ये हम जो विंटर वाला सीज़न था उसी का पार्ट हम इसको ले सकते हैं, ठीक है। तो क्या कह रहा है? कह रहा है in stormy and foggy weather we like to stay indoors. Stormy और फॉगी वेदर्स जब होंगे, या ऐसे बोल सकते हैं एकदम एक्सट्रीम वेदर्स जब होंगे, in these kind of weather we like to stay indoors. ऐसे मौसम में हम घर के अंदर रहना पसंद करते हैं। विजिबिलिटी बिकम्स पुअर। ऐसे मौसम में कोई चीज़ क्लियरली दिखती नहीं है, ठीक है। अगर बहुत ज़्यादा स्टॉर्म, बहुत ज़्यादा आंधी वगैरह आ रही हो, उस समय भी चीज़ें नहीं दिखती हैं, और बहुत ज़्यादा फॉग हो उस समय भी बहुत ज़्यादा कुछ विजिबल नहीं होती हैं, ठीक है। तो these are some extreme situations in which visibility is very poor.
So it is not safe to drive any vehicle such as bicycle, car, motorcycle etcetera. तो जब भी स्टॉर्मी weather हो या फिर फॉगी weather हो, ऐसे मौसम में व्हीकल्स वगैरह राइड करना या ड्राइव करना इज़ नॉट सेफ़. तो इट्स बेटर कि जब ये मौसम छट जाए, ये मौसम ख़त्म हो जाए, ये फॉग वगैरह हट जाए या स्टॉर्म वगैरह ख़त्म हो जाए, उसके बाद ही निकलना ज़्यादा सेफ़ होता है। ठीक है, तो safety must be at the priority. ठीक है, इसके बाद में जो नेक्स्ट स्लाइड है ये हमारा लास्ट टॉपिक्स की तरफ हम बढ़ रहे हैं। तो इसमें अगला जो टॉपिक है उसका नाम है weather फोरकास्ट। फोरकास्ट मतलब क्या होता है? भविष्यवाणी करना। तो हमने सुना होगा कि या देखा भी होगा, हम अपने फ़ोन में चेक भी करते होंगे कि चलो देख लिया जाए कि आज का weather कैसा रहने वाला है या अगले एक हफ्ते में बारिश होने वाली है या नहीं होने वाली है, धूप कैसा होने वाला है। तो अपने फ़ोन में हम आजकल के टाइम में इजीली चेक कर लेते हैं। तो हम फ़ोन में तो इजीली चेक करते हैं, लेकिन ये जो फ़ोन में ये डेटा आता है, ये डेटा फ़ोन में डालना इतना आसान काम नहीं होता। उसके पीछे इंस्ट्रूमेंट्स यूज़ हुए होते हैं, बहुत सारे स्पेशलिस्ट साइंटिस्ट लोग बैठे होते हैं, वो ही सारी चीज़ें डिसाइड करते हैं, चीज़ों को ऑब्ज़र्व करके, हमारे weather कंडीशंस को देख करके, जो Air है, विंड है, विंड है, Air है या क्लाउड्स हैं या सनलाइट है, इन सब चीज़ों को ऑब्ज़र्व करके वो डिसाइड करते हैं और वो बताते हैं कि अगले कुछ दिनों में या अगले मतलब फ्यूचर में क्या होने वाला है, अगले वन वीक, टू वीक से वन मंथ। तो इस तरह के weather से रिलेटेड जो जानकारी जो होने वाली है, जिनकी संभावनाएँ बहुत ज़्यादा है, इस तरह की इन्फॉर्मेशन weather फोरकास्ट में दिया जाता है। कह रहा है weather forecasting is the science which tells us about the type of weather to come. तो weather किस तरह का होने वाला है उस चीज़ की स्टडी या उस चीज़ का जो साइंस होता है उसी को हम क्या बोलते हैं, weather forecasting. We can know the weather forecast from the television और न्यूज़पेपर और फ्रॉम our phones और अदर सिस्टम्स, राइट। तो अब आज के टाइम में बहुत सारे डिवाइसेस आ गए जिनके थ्रू हम इजीली weather फोरकास्ट वगैरह चेक कर सकते हैं। इस बाद अगला टॉपिक है या कह सकते हैं आखिरी टॉपिक है रेन गेज। रेन गेज के बारे में क्या कह रहा है? Rain gauge is a device which is used to measure the quantity of rainfall. तो बारिश कितनी तेज़ हुई है या कितना धीमा हुई है, इसको मेजर करने के लिए एक ख़ास तरह का डिवाइस होता है, उस डिवाइस का नाम है रेन गेज। ठीक है, Rain water entering from the funnel is collected into a graduated cylinder. अगर तुम इस पिक्चर को देखो तो इसमें फनल जैसा कुछ स्ट्रक्चर दिख रहा है। फनल क्या होता है? कुप्पी तुम्हें पता होगा कि तेल वगैरह कहीं डालते हैं या पेट्रोल वगैरह कई जगह पे तुमने देखा होगा डालते हैं। तो एक इस तरह का कोई एक डिवाइस होता है, इस तरह का कोई डिवाइस होता है और इसमें यहाँ ऊपर से लिक्विड डालते हैं, ऊपर से लिक्विड डालते हैं और ये पतले वाले पाइप के रास्ते से बाहर निकलता है, ठीक है। इसी को हम क्या बोलते हैं? फनल बोलते हैं, ठीक है। तो कह रहा है कि रेन water जो है ना वो फनल के रास्ते से एंटर कर रहा है और एक ग्रेजुएटेड सिलेंडर है, यहाँ पे ये फनल दिख रहा है, ठीक है। ध्यान से देखोगे तो वो चीज़ें दिखेंगी और वो सारा का सारा कहाँ पे इकट्ठा हो रहा है? एक ग्रेजुएटेड सिलेंडर है, सिलेंडर में इकट्ठा हो रहा है, उसमें कुछ ऐसे मेजरमेंट्स दिए रहते हैं जिसमें कुछ वैल्यू लिखी होती है। The reading of the cylinder gives us quantity of rainfall on a particular day. तो सिलेंडर के ऊपर जहाँ तक पानी भर जाएगा उस पर जितनी रेटिंग, जितनी रीडिंग लिखी हुई होगी उससे हमें आइडिया लगता है कि एक पर्टिकुलर दिन में कितनी बारिश हुई, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा पूरा का पूरा ये चैप्टर कंप्लीट हो जाता है। I hope chapter में कुछ भी ऐसा नहीं होगा जो तुम्हें समझ में ना आया हो, ठीक है। और अगर कहीं पे भी कोई भी डाउट है तो वापस से वीडियोस देख सकते हो रिपीट पे, और नहीं हो तो आप आप मुझे कॉल भी कर सकते हो, कांटेक्ट कर सकते हो, और जो भी आपको डाउट हो वो मेरे से पूछ सकते हो, ठीक है। अब आगे देखो, न्यू वर्ड्स में ये चीज़ें दी हुई हैं, ये तुम खुद से कर सकते हो, ठीक है। एटमॉस्फेयर सबको पता है, अच्छे से हमने पढ़ लिया है। फिर वेसल्स के, वेसल के बारे में हमने पढ़ लिया है, टम्बलर के बारे में पढ़ा हुआ है, ह्यूमिडिटी के बारे में हमने पढ़ा हुआ है, मानसून के बारे में पढ़ा है, रेन गेज के बारे में पढ़ा हुआ है। इसके बाद में ये एक समरी दिया हुआ है इस चैप्टर का, ठीक है। तो समरी क्या है कि इन्होंने अपना समरी दिया हुआ है, लेकिन अगर तुम्हें, तुमने अच्छे से पढ़ा हुआ है, सब कुछ अच्छे से समझा हुआ है, तो तुम खुद का एक समरी इस चैप्टर का निकाल सकते हो, ठीक है। तो एक्सरसाइज कंप्लीट करना है और साथ में नोट्स बनाते जाना है, और नोट्स अपलोड करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि अभी जैसे आपको क्लास में क्लास वर्क दिया गया है, अभी जैसे आप वीडियो देखो उसके तुरंत के तुरंत बाद जो है नोट्स बनाना चालू कर दो, और तुरंत जैसे ही कंप्लीट हो वैसे ही घंटे भर के अंदर नोट्स को अपलोड करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। तो ऑन that note यहीं पे ख़त्म करते हैं। नेक्स्ट डे या नेक्स्ट लेक्चर में हम नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे। तब तक जो है stay home and stay safe, और साथ में होमवर्क्स करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, वो नहीं भूलना है, ठीक है। Thank you.